नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2023 के पद्म पुरस्कारों की। जैसा कि आप सबको पता है कि उन्नीस सौ चौवन से Padma puraskar दिए जा रहे हैं और भारत का जो हाईएस्ट सिविलियन Award है वो है भारत रत्न, और भारत रत्न के बाद आते हैं Padma puraskar, जिसमें कि तीन श्रेणियां हैं, Padma Vibhushan, Padma Bhushan और Padma Shri. अगर हम वर्ष 2023 के बारे में बात करें तो वर्ष 2023 में कुल 106 व्यक्तियों को Padma puraskar मिला है, जिनमें कि तीन ऐसे केस हैं जो डुओ केस हैं। डुओ केस मतलब कि दो लोगों को संयुक्त रूप से दिया गया है। इनमें से छः Padma Vibhushan हैं, नौ Padma Bhushan हैं और इक्यानबे Padma Shri पुरस्कार हैं। उन्नीस अवार्डीज़ ऐसे हैं जो महिलाएं हैं और दो लोग ऐसे हैं जिनको कि फॉरेनर, एनआरआई, पीआईओ या फिर ओवरसीज सिटीज़न ऑफ इंडिया की कैटेगरी में ये पुरस्कार दिया गया है, ये सम्मान दिया गया है। सात व्यक्तियों को मरणोपरांत भी यह पुरस्कार दिया है। तो आप, आपको परीक्षा की दृष्टि से सबके नाम नहीं याद रखने हैं, परंतु इतना अवश्य याद रखना है कि एक सौ छह लोगों को Padma puraskar मिला है, जिनमें कि तीन ड्यूओ केस हैं और महिलाएं कितनी हैं ये भी आपको याद रखना है। बात करते हैं Padma Vibhushan पुरस्कार की, तो कुल छः व्यक्तियों को Padma Vibhushan दिया गया है। सबसे पहले जो हैं वो हैं श्री बालकृष्ण दोषी, जिनको कि पोस्ट थॉमस यानी कि मरणोपरांत यह पुरस्कार मिला है। ये आर्किटेक्चर के फील्ड से थे, आर्किटेक्चर आपको पता है। दूसरा है इनके देश के बारे में, या फिर देखिए आपको क्या-क्या याद रखना होता है, वो ये याद रखना है कि किसको मिला है और वो किस कंट्री से है, अगर बाहर के किसी देश को मिला है या फिर अगर भारत के किसी व्यक्ति को मिला है तो वो किस राज्य से है। तो पहला नाम श्री बालकृष्ण दोषी, जो कि आर्किटेक्चर फील्ड से और गुजरात से हैं ये। दूसरे हैं श्री जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन को आर्ट की फील्ड से मिला है, ये महाराष्ट्र के हैं। और तीसरे हैं Shri S M Krishna, public affairs Karnataka. चौथे व्यक्ति हैं श्री दिलीप महालनोबिस, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, आप याद रखिएगा, ओ आर एस के फील्ड में इनका काम है और मेडिसिन के क्षेत्र में पश्चिम बंगाल से आते हैं। पांचवा नाम है Shri Srinivas Vardhan, science and engineering की फील्ड से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के हैं। और छठे व्यक्ति हैं श्री मुलायम सिंह यादव, जो कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री भी थे और समाजवादी पार्टी के संस्थापक थे, तो इनको भी मरणोपरांत मिला है पब्लिक अफेयर्स की फील्ड में। Padma Bhushan नौ लोगों को हम देख लेते हैं। श्री एस एल भैरप्पा हैं, जो कि लिटरेचर एंड एजुकेशन कर्नाटक राज्य भी आपको याद रखना है। श्री कुमार कुमार मंगलम बिरला का नाम है, जो कि ट्रेड एंड इंडस्ट्री, आप जानते हैं इनको बहुत अच्छी तरह से, महाराष्ट्र से। फिर नाम है श्री दीपक धर का, साइंस एंड इंजीनियरिंग से, महाराष्ट्र राज्य से। फिर है मिस वानी जयराम, आर्ट की फील्ड से, तमिलनाडु से। फिर हैं स्वामी चिन्ना जियर, ये स्पिरिचुअलिज्म से हैं और तेलंगाना से हैं। उसके बाद है एम एस सुमन कल्याणपुरी, देखिए आपका सुमन कल्याणपुर गायिका हैं, आर्ट की फील्ड से, महाराष्ट्र की। फिर है Shri Kapil Kapoor, Kapil Kapoor literature and education field से, मतलब साहित्य और शिक्षा इनका क्षेत्र है और ये दिल्ली के रहने वाले हैं। उसके बाद है मिसेस सुधा मूर्ति, सुधा मूर्ति को समाज सेवा के क्षेत्र में मिला है और कर्नाटक से बिलोंग करती हैं। और पंद्रहवां जो नाम है इसमें वो है श्री कमलेश डी पटेल, जो कि स्पिरिचुअलिज्म या फिर आप कह सकते हैं आध्यात्म की के क्षेत्र से हैं और तेलंगाना के रहने वाले हैं। बाकी आपको ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख लीजिएगा। सबका नाम पढ़ना आवश्यक नहीं है, मगर एक बार ज़रूर आप पढ़ लीजिएगा। और ख़ास तौर पे आप जिस प्रदेश की एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, जैसे अगर आप बिहार का एग्ज़ाम दे रहे हैं या उत्तर प्रदेश का एग्ज़ाम या गुजरात का एग्ज़ाम या असम का एग्ज़ाम, तो आपको वहाँ के लोगों के बारे में, वहाँ का कौन सा व्यक्ति है जिसको Padma पुरस्कार मिला है, आपको अवश्य याद रहना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देखिए मिसेस सुभद्रा देवी आर्ट की फील्ड से और ये हैं बिहार से, तो आपको ये नाम याद रखना चाहिए। अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो Shri Radha Charan Gupta literature and education, आपको ये नाम याद रखना चाहिए। अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो श्री दिलशाद हुसैन नाम भी आपको याद रखना चाहिए। वैसे ही पंजाब से हैं तो श्री रतन सिंह जग्गी को नाम याद रखना चाहिए आपको। तो ऐसे बहुत सारे नाम हैं, आप एक बार इसको जाके देख लीजिएगा। श्री आनंद कुमार देखिए इनको भी मिला है, आनंद कुमार को मिला है लिटरेचर एंड एजुकेशन से, बिहार से हैं ये। आपको खास तौर पे परीक्षा के लिए जो याद रखना है वो पद्मश्री सॉरी Padma Vibhushan और Padma Bhushan याद रखना है। अब देखिए जो डुओ केस है उसको एक अवार्ड गिना जाता है, तो ये भी आपको याद रखना चाहिए। ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण नाम है श्री गुलाम मोहम्मद जाज, आर्ट की फील्ड से हैं, ये जम्मू कश्मीर से हैं। तो ये एक बार ज़रूर आप देख लीजिएगा और कमेंट करके आपको ये भी बताना है कि सबसे अधिक उम्र के कौन से व्यक्ति हैं जिनको मिला है ये पुरस्कार, तो वो आप देख लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस Telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड।